हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज से चैनल पर हिंदी शुरू की जा रही है। आप लोगों के बहुत सारे मैसेज आ रहे थे हिंदी को लेकर, तो देखिए आज से हम लोग हिंदी शुरू कर रहे हैं। शुरुआती जो कुछ वीडियो होंगी वो हिंदी का जो बेसिक है उसको लेकर होंगी, जो आपकी परीक्षाओं में बेसिक प्रश्न पूछे जाते हैं उनको उनको लेकर शुरुआती कुछ वीडियो आएंगी। देखिए होता क्या है, अधिकांश छात्र गलती क्या करते हैं, जब वो हिंदी पढ़ने के लिए बैठते हैं तो डायरेक्ट ग्रामर पढ़ना शुरू कर देते हैं। लेकिन देखिए ग्रामर ही सब कुछ नहीं है, ग्रामर के अलावा भी हिंदी में बहुत कुछ पढ़ने को होता है। तो देखिए कुछ बेसिक सी चीज़ें होती हैं जिनको लेकर एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन वो वाला पार्ट जो छात्र होते हैं, अधिकांश छात्र क्या करते हैं उस पार्ट को पढ़ते ही नहीं हैं। तो हमारी जो कुछ शुरुआती वीडियो आएंगी वो बेसिक चीज़ों को लेकर ही आएंगी, जहाँ पर आपके नंबर कम रह जाते हैं। आप ग्रामर तो अच्छे से तैयार कर लेते हैं, लेकिन जो बेसिक जो चीज़ें होती हैं उनको आप लोग तैयार नहीं करते हैं, जिस कारण से आपके हिंदी में नंबर कम रह जाते हैं। तो पहले हम लोग कुछ बेसिक सी चीज़ें कवर करेंगे और कुछ जो वीडियो आएंगी हमारी शुरुआती वो बेसिक चीज़ों को लेकर ही आएंगी। जब हम लोग बेसिक चीज़ें कवर कर लेंगे उसके बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे। और एक बात और, जैसे कि हम कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, कोई वीडियो पढ़ रहे हैं, उसके बाद देखिए मैंने ये सोचा है कि आपके लिए एक एमसीक्यू भी इसी जैसे एक या दो वीडियो आती हैं उसके बाद एक एमसीक्यू सीरीज लाई जाए। सीरीज नहीं मतलब जैसे कि दो वीडियो होगी उसी के बाद एक एमसीक्यू वीडियो आएगी। उसमें देखिए हम ऐसे प्रश्नों को रखेंगे। देखिए कुछ प्रश्न क्या होते हैं ना जिनका कोई टॉपिक ही नहीं होता है, वो एक ही प्रश्न होता है, वो किसी टॉपिक में नहीं आते हैं, तो उनको हम लोग एमसीक्यू सीरीज के माध्यम से कवर करेंगे। तो देखिए आपको वो एमसीक्यू सीरीज भी देखनी है। तो देखिए एक बात और मैं आपसे और कहना चाहूँगा, देखिए हर किसी के पढ़ाने का तरीका अलग होता है। मैं आपको अलग तरीके से पढ़ाऊँगा, कोई आपको अलग तरीके से पढ़ाएगा, कोई क्या होता है कि एक टॉपिक में कुछ चीज़ें पढ़ाएगा, कोई उसी टॉपिक में कुछ अन्य चीज़ें पढ़ाता है। तो आपको ये सब चीज़ें ध्यान में नहीं रखनी कि कौन क्या पढ़ा रहा है, बस आपको ये ध्यान में रखना है कि किस तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है और कितना आपको मैटर दिया जा रहा है। तो देखिए आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे भाषा और हिंदी की उपभाषाएं व बोलियाँ। जैसे कि भाषा किसे कहते हैं और हिंदी की उपभाषा, हिंदी की उपभाषा व बोलियाँ, इनको आज हम लोग कवर करेंगे। यहाँ से दोस्तों प्रश्न बनते हैं और देखिए आपके सिलेबस के हिसाब से ही यहाँ पर आपको चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, कोई फालतू चीज़ या फिर जिसमें आपका टाइम वेस्ट हो ऐसी चीज़ें आपको नहीं पढ़ाई जाएंगी। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग भाषा से। भाषा देखिए, भाषा शब्द भाष धातु से बना है। देखिए यहीं पर एक प्रश्न बन जाता है और ये काफ़ी बार दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछा भी गया है कि जो भाषा शब्द है वो किस धातु से बना है। तो देखिए भाषा शब्द भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना। अब देखिए जो यहाँ पर धातु आया है ना, ये धातु, इसका एक अलग चैप्टर आएगा, इसको हम लोग अलग चैप्टर में कवर करेंगे। यहाँ पर देखिए जो चीज़ अभी हम लोग पढ़ रहे हैं पहले भाषा के बारे में जान लेते हैं, बाकी धातु भी हम लोग आगे पढ़ेंगे, धातु किसे कहते हैं, ये सब चीज़ें हमारी जो ग्रामर वाला जो हमारा जो टॉपिक आएगा उसमें हम लोग इन चीज़ों को कवर करेंगे। अभी हम लोग हिंदी में जो बेसिक चीज़ें हैं पहले उनको कवर करते हैं। तो देखिए भाषा शब्द भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना।
परिभाषा की अगर हम लोग बात करते हैं तो देखिए, अपने मन के भावों और विचारों को बोलकर, लिखकर या पढ़कर प्रकट करने के साधन को भाषा कहते हैं। तो देखिए, बोलकर, लिखकर और पढ़कर प्रकट करने के माध्यम साधन को हम लोग क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं। हालांकि ऐसी परिभाषाएं आपसे एग्जाम में पूछी नहीं जाती हैं, लेकिन फिर भी आपको पता होनी चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है भाष धातु। फिर देखिए, मनुष्य जिन ध्वनियों को बोलकर अपनी बात कहता है उसे भाषा कहते हैं। जो भी हम लोग बोल रहे हैं वो क्या है, ध्वनियाँ हैं। तो जिन ध्वनियों को बोलकर अपनी बात कहता है उसे भाषा कहते हैं। इस तरीके से भी हम लोग कह सकते हैं या फिर इस तरीके से भी हम लोग इसको कह सकते हैं। अब देखिए, उसके बाद देखिए आते हैं भाषा के रूप। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारी पुस्तकें हैं हिंदी की, कहीं पर भाषा के दो रूप लिखे हुए हैं, कहीं पर तीन रूप लिखे हुए हैं। अधिकांश जो मान्यता है वो तीन रूपों की है कि जो अधिकांश जो किताब हैं वो तीन रूपों को मानती हैं भाषा के, लेकिन जो कुछ किताबें ऐसी भी हैं जो भाषा के दो रूपों को मानती हैं। कौन कौन से देखिए, मौखिक भाषा, लिखित भाषा और तीसरी कौन सी होती है, सांकेतिक भाषा, उसको हम लोग अभी नीचे पढ़ेंगे। तो देखिए भाषा के दो रूप भी हैं और तीन रूप भी हैं, ये किन के अनुसार, जो हिंदी के जो विद्वान हैं उन उनके अनुसार। अब देखिए एग्जाम में जो तीन आता है, या तो ऐसा हो सकता है कि भाषा के एक कितने रूप होते हैं, एक हो जाएगा ऑप्शन में, तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, या फिर हो सकता है इस प्रकार से ऑप्शन आपको देखने को मिले, एक दो चार पाँच, इस प्रकार से आपको देखने को ऑप्शन मिले। अगर यहाँ पर दो रख देगा और यहाँ पर तीन रख देगा, फिर वही विवाद वाली स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो ऐसी ऐसे में क्या होता है, प्रश्न डिलीट होने के चांसेज अधिक हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो भाषा के जो रूप हैं अधिकांश तीन ही माने जाते हैं, कुछ किताबों में दो भी लिखा हुआ है, इसलिए मैंने आपको ये डाउट क्लियर कर दिया। जो दो भाषा के रूप को जो विद्वान मानते हैं वो कहते हैं कि जो मौखिक भाषा और लिखित भाषा होती है मात्र, और जो तीन मानते हैं वो ये कहते हैं कि भाषा के तीन रूप हैं, एक मौखिक भाषा, एक लिखित भाषा और एक सांकेतिक भाषा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग मौखिक भाषा का अध्ययन करते हैं। देखिए भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति बोलकर विचार प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति सुनकर उसे समझता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। कभी-कभी ये प्रश्न दोस्तों जब एग्जाम में आते हैं ना तो वो इस तरीके से वहाँ पर लिखा रहता है, बोलकर इक्वल टू सुनकर, एक ऑप्शन रहेगा लिखकर लिखकर या पढ़कर, ऐसे करके भी एग्जाम में प्रश्न आते हैं। तो इसलिए मैंने इसको इस तरीके से लिख दिया है, बोलकर और सुनकर, मतलब एक व्यक्ति बोलता है और दूसरा उसे सुनता है। तो यहाँ पर देखिए भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति बोलकर विचार प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति सुनकर उसे समझता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। उदाहरण के तौर पर हम लोग देख लेते हैं टेलीफोन, दूरदर्शन, रेडियो या फिर किसी का भाषण। देखिए टेलीफोन में क्या होता है, एक व्यक्ति बोलता है दूसरा सुनता है। दूरदर्शन में क्या होता है, एक व्यक्ति बोलता है एक सुनता है। सेम रेडियो में और सेम ऐसा ही भाषण में भी होता है।
तो मौखिक भाषा आप लोग समझ गए। मौखिक भाषा मतलब जो कि जो मुंह से बोली जा रही है, एक व्यक्ति बोलता है और दूसरा व्यक्ति सुनता है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है बोलकर इक्वल टू सुनकर। ये बात आपको ध्यान रखेंगे, बस इतना सा, बोलकर इक्वल टू सुनकर। उसके बाद आती है लिखित भाषा। देखिए भाषा का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति अपने विचार या मन के भाव लिखकर प्रकट करता है। अब देखिए मौखिक भाषा में क्या था, बोलकर, लेकिन लिखित भाषा में क्या होता है, लिखकर। मतलब कि यहाँ पर मैं कुछ भी लिखता हूँ, देखिए मैं लिखता हूँ हिंदी, मैंने हिंदी लिख दिया, ये क्या है, एक लिखित भाषा है। अब मैं मुंह से बोल रहा हूँ हिंदी, तो ये क्या है, मौखिक भाषा है। तो देखिए लिखकर प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति उसको पढ़कर पढ़कर बात समझता है, उसे लिखित भाषा कहते हैं। देखिए आपकी हिंदी की किताब है, तो किसी व्यक्ति ने वो हिंदी की किताब लिखी और आपने वो पढ़ी, मतलब कि किताब में देख के आप लोग उसे पढ़ रहे हैं, तो वो क्या है, लिखित भाषा है। तो ये चीज़ आप लोग समझ गए, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। अब देखिए लिखित भाषा के जो उदाहरण है वो क्या है, समाचार पत्र। जैसे कि कोई व्यक्ति समाचार लिख रहा है कागज़ के पन्ने पे और आप उस कागज़ के पन्ने पर लिखे हुए समाचार पत्रों को, जो समाचार लिखे हुए हैं उनको पढ़ रहे हैं। कहानी किताब है, किसी ने वो किताब लिखी है, आप उस किताब को पढ़ रहे हैं। उसी प्रकार से लेख, उसी प्रकार से जीवनी। तो ये सब क्या है, लिखित भाषाओं के उदाहरण हैं। अब देखिए यहाँ पर आता है लिखकर इक्वल टू पढ़कर, यहाँ पर क्या था, बोलकर इक्वल टू सुनकर, और यहाँ पर क्या है, ऐसे करके ऑप्शन आपकी परीक्षाओं में आते हैं। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे, जो मौखिक भाषा होती है उसमें बोलकर इक्वल टू सुनकर और लिखित भाषा लिखकर पढ़कर। चलिए ठीक है, अगली भाषा की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगली भाषा है सांकेतिक भाषा। देखिए सांकेतिक भाषा क्या होती है दोस्तों, अगर मैं बात करूं कि भाषा के जैसे रूप होते हैं तीन, लिखित भाषा, मौखिक भाषा और सांकेतिक भाषा। एग्जाम में जो सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं वो सांकेतिक भाषा को लेकर ही एग्जाम में सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए जब व्यक्ति अपने विचारों का आदान प्रदान न तो बोलकर करता है और न ही लिखकर करता है, केवल संकेत व इशारों के माध्यम से विचारों का आदान प्रदान करता है, सांकेतिक भाषा कहलाती है। मतलब कि ना तो वो बोल रहा है ना वो लिख रहा है, सिर्फ संकेतों के माध्यम से अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। हाथ हिलाकर या फिर सिर हिलाकर, आंखों के माध्यम से, किसी चीज़ के भी माध्यम से वो संकेत कर सकता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर हम लोग समझेंगे क्रिकेट मैच का अंपायर। देखिए जब क्या होता है, क्रिकेट मैच चल रहा होता है, उसमें जैसे कि एक बॉलर होता है, जैसे कि वाइड बॉल डालता है तो अंपायर हाथ से इशारा करता है, नो बॉल डालता है तो वाइड अपना हाथ से इशारा करता है, जब आउट होता है तब भी हाथ से इशारा करता है। उसी प्रकार से देखिए चौराहे पर खड़ी यातायात पुलिस, जब यातायात पुलिस चौराहे पर खड़ी रहती है तब जैसे कि जिस साइड के या जिस साइड की गाड़ियों को वहाँ से निकलना होता है तो उस साइड से वो हाथ से इशारा करता है, बहुत सारे वो इशारे करता है। तो ये होती है सांकेतिक भाषा, जिसमें लिखित और मौखिक यानी कि लिखना और बोलना नहीं होता है, सिर्फ संकेत होते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं सांकेतिक भाषा। तो ये दोस्तों प्रश्न पूछे हुए हैं, क्रिकेट मैच का अंपायर किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करता है, या फिर चौराहे पर खड़ी जो यातायात पुलिस है वो किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करती है। तो ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना है सांकेतिक भाषा।
उसके बाद देखिए बोली, विभाषा और भाषा, ये क्या होती हैं, इनके बारे में भी दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं बोली। देखिए किसी छोटे क्षेत्र में स्थानीय व्यवहार में प्रयुक्त होने वाली भाषा का, देखिए यहाँ पर आपको चीज़ों को पकड़ना है, छोटे क्षेत्रों में स्थानीय व्यवहार में प्रयुक्त होने वाली भाषा का वह अल्प विकसित रूप, देखिए वह अल्प विकसित रूप बोली कहलाता है, जिसका कोई लिखित रूप अथवा साहित्य नहीं होता। अतएव क्षेत्र विशेष में साधारण सामाजिक व्यवहार में आने वाला बोलचाल का भाषा रूप ही बोली है। तो देखिए इसमें क्या होता है, जो भाषा का जो रूप होता है वो अल्प विकसित होता है। जो भाषा होती है ना वो अल्प विकसित रूप में होती है, छोटे से क्षेत्र में बोली जाएगी और स्थानीय व्यवहार में प्रयुक्त की जाएगी। उसका कोई लिखित अथवा लिखित रूप अथवा साहित्य नहीं होता है। मतलब कि जो लिखित रूप मतलब कि साहित्य, जो जैसे कि साहित्य में जो रचनाएं होती हैं वो उस भाषा में नहीं होती हैं, तो वो बोली होती है। अतएव क्षेत्र विशेष में साधारण सामाजिक व्यवहार में आने वाला बोलचाल का भाषा रूप ही बोली है। मतलब कि जो क्षेत्र विशेष होता है, छोट मान लिया कि छोटा सा क्षेत्र है, उस क्षेत्र में जो सामाजिक व्यवहार मतलब कि लोगों के अपने बोलने की भाषा, मतलब एक दूसरे से बातचीत करने की भाषा, वही भाषा कहलाती है, यानी वही भाषा रूप ही बोली है। तो बोली आप लोग समझ गए होंगे कि छोटे से क्षेत्र में बोली जा रही है, उसमें कोई लिखित अथवा साहित्य नहीं होता है, एक सामाजिक व्यवहार मतलब कि आम बोलचाल के लिए उसको प्रयोग किया जा रहा है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, बोली कहते हैं। उसके बाद देखिए विभाषा आती है। विभाषा का क्षेत्र बोली की अपेक्षा अधिक विस्तृत है। यह एक प्रांत या उपप्रांत में प्रचलित होती है। इसमें साहित्यिक रचनाएं भी प्राप्त होती हैं। अब देखिए बोली से ही कोई भाषा विभाषा बनती है। देखिए बोली से ही, जब बोली क्या होता है ना, जब एक बोली क्या, जैसे मान लिया एक बोली है, एक छोटे से क्षेत्र में बोली जा रही है, लेकिन समय के साथ साथ उसका विस्तार हो जाता है, उस बोली का अन्य क्षेत्रों या अन्य प्रांतों में विस्तार हो जाता है, उस भाषा उस बोली को बोलने वाले बहुत सारे लोग हो जाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि उसमें साहित्यिक रचनाएं होने लगती हैं, उसमें बहुत सारी एक्टिविटी होने लगती हैं उस बोली में, तो वो बन जाती है विभाषा। तो देखिए विभाषा का जो क्षेत्र है वो बोली की अपेक्षा अधिक विस्तृत है। यह एक प्रांत या उपप्रांत में प्रचलित होती है। यहाँ पर क्या था, एक छोटे से क्षेत्र में प्रचलित थी, लेकिन यहाँ पर एक प्रांत या उपप्रांत में ये प्रचलित होती है और इसमें हमको साहित्यिक रचनाएं भी प्राप्त होती हैं। यहाँ पर देखिए बोली में साहित्यिक रचनाएं प्राप्त नहीं हो रही थी हमको, देखिए इसका साहित्य नहीं होता है, जो बोली है उसमें हमको साहित्यिक रचनाएं प्राप्त नहीं होती हैं, लेकिन विभाषा में साहित्यिक रचनाएं भी हमको प्राप्त होती हैं। जैसे कि हिंदी की कुछ विभाषाएं हैं, जैसे कि ब्रज भाषा, अवधी, खड़ी बोली, भोजपुरी और मैथिली, ये सब हिंदी की विभाषाएं हैं। चलिए ठीक है, आगे देख लेते हैं हम लोग, आगे है भाषा। भाषा किसे कहते हैं? देखिए भाषा तो मैंने आपको पढ़ा ही दिया है, जैसे कि लेकिन टॉपिक में था बोली, विभाषा और भाषा। देखिए भाषा एक विशाल विस्तृत क्षेत्र में बोलने, लिखने, साहित्य रचना करने तथा संचार माध्यमों के परस्पर आदान प्रदान में प्रयुक्त होती है। अब देखिए जैसे हम लोग हिंदी कह सकते हैं, हिंदी क्या है? एक भाषा है, एक विशाल क्षेत्र में बोली जा रही है, उसमें देखिए साहित्य रचना भी है, संचार माध्यम का भी प्रयोग हिंदी में किया जा रहा है, मतलब हर तरह की एक्टिविटी जो है वो हिंदी में ही की जा रही है, तो वो क्या कहलाती है? भाषा। तो एक भाषा का क्षेत्र एक बहुत विशाल क्षेत्र होता है, उसमें बोलना, लिखना, साहित्य रचना, संचार माध्यम, बहुत सारी चीज़ें उसमें आ जाती है, तो वो कहलाती है भाषा। अब देखिए एग्जाम में क्या होता है, आपको इस तरीके से आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, कहेंगे कि इनमें से इसको सही क्रम में लगाइए। एक तो ऑप्शन होगा सबसे पहले भाषा लिखा होगा ऐसे करके भाषा, फिर आएगा विभाषा, फिर आएगा बोली। कभी आता घटते क्रम में, कभी आता है बढ़ते क्रम में, या फिर एक हो सकता है आपके सामने ऐसे विभाषा का एक होता है, फिर भाषा, एक आ जाएगा आपके सामने बोली का। तो आपसे ये कहा जाएगा इनको सही क्रम में लगाइए। तो देखिए ऐसे प्रश्न भी दोस्तों एग्जाम में बन जाते हैं। तो ये छोटे-छोटे प्रश्न हैं जो एग्जाम में बनते हैं, इनको आप लोग क्या करते हैं, स्किप कर देते हैं, तो आपको छोड़ना नहीं है। तो अगर आपके सामने ऐसा प्रश्न आता है तो आपका उत्तर ये वाला सही हो जाएगा, सबसे पहले बोली, फिर विभाषा और फिर भाषा। चलिए ये चीज़ें आप लोग समझ गए हैं। उसके बाद देखिए जैसे कि किसी भी भाषा में परिवर्तन होने के क्या कारण होते हैं। कोई सी भी भाषा होती है उसमें परिवर्तन के कारण क्या होते हैं। देखिए कई पीढ़ियों के अंतर, स्थान विशेष की जलवायु, दैहिक भिन्नता, भौगोलिक विभिन्नता, जातीय और मानसिक अवस्था में अंतर, रुचि और प्रवृत्ति में परिवर्तन एवं बदलाव आदि कारणों से भाषा में परिवर्तन होते हैं। कोई सी भी देखिए भाषा होती है, जैसे हिंदी भाषा है, हिंदी भाषा में कई सारे शब्द ऐसे हैं जो उर्दू के हैं, फारसी के हैं, अरबी के हैं, पुर्तगाली हैं, बहुत सारे ऐसे शब्द आपको मिल जाएंगे। तो कहीं ना कहीं से मतलब जैसे कि यहाँ पर जब मुग़ल आते हैं तो उन्होंने यहाँ पर कुछ अपने शब्द ईजाद किए, मतलब बहुत सारे उन्होंने शब्द यहाँ पर छोड़े। जो ब्रिटिश आते हैं देखिए उन्होंने क्या किया, बहुत सारे शब्द हिंदी में डाले। तो जो यहाँ के लोग होते हैं बाद में उन्हीं शब्दों को ग्रहण कर लेते हैं और वही शब्द वो लोग बोलना चालू कर लेते हैं। तो किसी भाषा में परिवर्तन इस कारण से भी हो जाते हैं, जैसे बाह्य कोई आक्रमणकारी हो या फिर कोई क्षेत्र हो, उस क्षेत्र में कुछ बाहर के लोग आके बस जाएँ। जातीय और मानसिक अवस्था में अंतर, जैसे मान लिया कोई व्यक्ति है बाहर रह के आ रहा है चार पाँच साल, फिर वहाँ आता है और कुछ ना कुछ ऐसा कर देता है कि ऐसे शब्दों को वो अपनी भाषा में प्रयोग करने लगता है, बाद में उन्हीं शब्दों को और लोग भी ग्रहण कर लेते हैं। तो इस प्रकार से किसी भी भाषा में परिवर्तन आ जाता है। तो दोस्तों ये प्रश्न दोस्तों पूछे जाते हैं किसी भाषा में परिवर्तन के क्या कारण हैं, तो जो, जो महत्वपूर्ण कारण है मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं।
उसके बाद देखिए भाषा विज्ञान, ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में बना हुआ है, भाषा विज्ञान किसे कहते हैं। तो देखिए अभी तो आपको सरल लग रहा होगा यहाँ पर कि भाषा के वैज्ञानिक अध्ययन को भाषा विज्ञान कहते हैं, लेकिन जब चार ऑप्शन आपके सामने आते हैं ना तो चारों ऑप्शन आपको सेम लगते हैं। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है कि भाषा के वैज्ञानिक अध्ययन को भाषा विज्ञान कहते हैं। चलिए ठीक है, फिर देखिए हिंदी क्षेत्र की समस्त बोलियों को कितने वर्गों में बांटा गया है। देखिए हिंदी क्षेत्र की समस्त बोलियों को कितने वर्गों में बांटा गया है, हजारों बार ये सवाल दोस्तों एग्जाम में पूछा हुआ है। पांच भाग, पांच वर्गों में बांटा गया है। अब देखिए जो ये वर्गों में बांटा गया है ना, इन वर्गों को उपभाषा भी कहा जाता है। एग्जाम में आपके सामने या तो वर्ग लिखा मिलेगा या फिर आपको उपभाषा लिखा हुआ मिलेगा कि हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं। अधिकांश जो एग्जाम में प्रश्न बनता है वो बनता है हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा पाँच। या फिर हिंदी की बोलियों को कितने वर्गों में बांटा गया है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा पाँच। फिर देखिए इन उपभाषाओं के अंतर्गत हिंदी की कितनी बोलियां आती हैं, तो देखिए सत्रह बोलियां आती हैं। ये दोस्तों ये दो क्वेश्चन है ना, ये पाँच और ये सत्रह, ये, ये समझ लीजिए ये जो प्रश्न हैं ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा, इसलिए आपको याद रखना है। और बहुत सारे बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज भी हो जाते हैं। मान लिया जैसे कि एग्जाम में पूछ लिया कि हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं, तो कुछ लोग सत्रह लगाते हैं इसका उत्तर, क्योंकि उन्होंने अच्छे से उस चीज़ को नहीं पढ़ा है, क्योंकि वो पाँच और सत्रह में कंफ्यूज रहते हैं। तो देखिए उपभाषा अगर आपसे पूछ ले पाँच, और अगर आपसे पूछ ले कि इन उपभाषाओं के अंतर्गत हिंदी की कितनी बोलियां हैं, तो हिंदी की बोलियां कितनी हैं, वो हैं सत्रह। अब देखिए माना अभी हम इनका अध्ययन करेंगे, पांच जो उनके वर्ग हैं इनका अभी हम लोग अध्ययन करेंगे। उससे पहले आप लोग मानक भाषा को जान लीजिए कि मानक भाषा किसे कहते हैं। देखिए मानक भाषा ये भी दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है। यह वह स्तर है जब भाषा के प्रयोग का क्षेत्र अत्यधिक विस्तृत हो जाता है, वह एक आदर्श रूप ग्रहण कर लेती है। अब उसकी अपनी शैक्षणिक, वाणिज्यिक, साहित्यिक, शास्त्रीय, तकनीकी एवं कानूनी शब्दावली होती है। इस स्थिति में पहुंचकर भाषा मानक भाषा बन जाती है। हिंदी का उदाहरण हम लोग यहाँ पर ले सकते हैं। देखिए हिंदी इस समय जो है उसमें शैक्षणिक, वाणिज्यिक, साहित्यिक, शास्त्रीय, तकनीकी, कानूनी शब्दावली सब कुछ हिंदी में है इस समय। तो एक मानक भाषा क्या होती है, एक बहुत विस्तृत क्षेत्र में जब वो एक आदर्श रूप ग्रहण कर लेती है तो वो मानक भाषा कहलाती है। उसकी अपनी शैक्षणिक, वाणिज्यिक, साहित्यिक, शास्त्रीय, तकनीकी एवं कानूनी शब्दावली होती है। इस स्थिति में पहुंचकर जो भाषा है वो मानक भाषा बन जाती है। तो दोस्तों ये बोली, विभाषा, भाषा, मानक भाषा, इनको आपको अच्छे से याद करना है। और इनमें से देखिए आपको अभी देखने में सरल लग रहा है यहाँ पर आपको, क्योंकि यहाँ पर एक मानक भाषा की परिभाषा मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, लेकिन जब एग्जाम में ऑप्शन आते हैं तो वहाँ पर आपको अलग तरीके से घुमाया जाता है। तो इसलिए जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ना, इसको आपको दिमाग में कैप्चर करना है कि मानक भाषा वास्तव में क्या है। आपको मानक भाषा और भाषा में आपको कंफ्यूज कर दिया जाएगा एग्जाम में, तो इसलिए आपको ये चीज़ें समझनी है। मानक भाषा मतलब कि सबसे ऊपर, मतलब कि उसमें सब कुछ हो सकता है उस भाषा में, तो हम लोग उसको क्या कहेंगे, मानक भाषा। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे।
देखिए यहाँ पर से दोस्तों जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, जितने भी अभी हमने टॉपिक पढ़ लिए ना ऊपर को, सब एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। ये भी दो, ये जो पेज आपके सामने आया है, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए क्या है, देखिए भाषा की सार्थक इकाई क्या है, तो देखिए भाषा की जो सार्थक इकाई है वो क्या है, वाक्य। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि भाषा की सार्थक इकाई क्या है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, वाक्य। वाक्य से छोटी इकाई क्या है, उपवाक्य। उपवाक्य से छोटी इकाई क्या है, पदबंध। पदबंध से छोटी इकाई क्या है, पद या शब्द। पद से छोटी इकाई क्या है, अक्षर। और अक्षर से छोटी इकाई क्या है, ध्वनि या वर्ण। अब देखिए आप इसको इस तरीके से याद कीजिए, ये आपको पढ़ने में बहुत अजीब लगेगा या फिर इस तरीके से आप इसको याद नहीं कर पाएंगे। आप इसको इस तरीके से याद कीजिए, ये जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ये ये वाली लाइन आप पकड़िए। देखिए वाक्य, वाक्य से छोटा होगा उपवाक्य, फिर आप लोग आ जाएंगे पदबंध, पदबंध छोटा होगा पद या शब्द। ये देखिए यहाँ पर भी आपको कंफ्यूज किया जाता है, जैसे कि आपसे आपसे पूछा जाएगा कि पदबंध से छोटी इकाई क्या है। मान लिया आपने पद ही याद किया है और ऑप्शन में आ गया शब्द, तब आप लोग क्या करेंगे, तो आपको दोनों याद होने चाहिए। जो पदबंध से छोटी इकाई होती है वो पद या शब्द, आपको दोनों ही याद होने चाहिए। फिर देखिए वाक्य, उपवाक्य, पदबंध, पद या शब्द, फिर अक्षर, फिर ध्वनि या वर्ण। तो ये दोस्तों आपको याद होना चाहिए। ये एग्जाम में दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है, कुछ भी आपसे पूछ लेगा, जैसे पदबंध से छोटी इकाई क्या होती है, आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, या पद से छोटी इकाई क्या होती है, या फिर उपवाक्य से छोटी इकाई क्या होती है। ऐसे करके यहाँ से दोस्तों एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये याद रखना है। अब देखिए भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। अगर मैं कहूँ कि यहाँ पर जितनी भी चीज़ें लिखी हुई है उनमें से सबसे ज़्यादा बार कोई प्रश्न पूछा गया है तो यही प्रश्न पूछा गया है कि जैसे भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, ध्वनि। पदबंध से छोटी इकाई क्या है, इतनी बार नहीं पूछा गया है। पद से छोटी इकाई क्या है, इतनी बार नहीं पूछा गया है। सर्वाधिक बार जो पूछा गया है वो यही पूछा गया है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, ध्वनि। तो आपको याद रखना है कि भाषा से भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, ध्वनि, और इस ध्वनि को वर्ण भी कहते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि एग्जाम में ध्वनि ऑप्शन में नहीं होता है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, अगर ऑप्शन में ध्वनि हो तो ध्वनि करेंगे, अगर वर्ण हो तो वर्ण करेंगे। इनमें से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। कुछ लोग क्या करते हैं, ध्वनि याद कर लेते हैं, वर्ण याद नहीं करते हैं, ऑप्शन में वर्ण आता है तो वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो दोनों ही आपको याद रखने हैं। देखिए वर्ण या ध्वनि क्या होती है, जैसे कि मान लिया कोई अक्षर है, अक्षर क्या है, रा और म, राम, इससे मिलके बनेगा राम। और अगर हम वर्ण की बात करें, हालांकि ये हमारा एक अलग टॉपिक आएगा, अलग चैप्टर आएगा इस चीज़ का भी। जैसे कि हम लोग बात करें कि इस राम जो शब्द है इसमें कितने वर्ण हैं, देखिए र आ म अ। कभी-कभी ये दोस्तों वाक्य विन्यास करने को आपके परीक्षा में आता है, ये हम लोग सीखेंगे जब ये वाला टॉपिक आएगा। तो देखिए इसमें चार वर्ण हैं हमारे, र आ म अ, राम में र आ म अ, चार इसमें वर्ण हैं। इनको कैसे बनाया जाता है ये हम लोग जो हमारा टॉपिक आएगा ना वर्ण वाला, उसमें हम लोग इसको सीखेंगे। तो ये होती है हमारी ध्वनि या वर्ण, हम इसको कहते हैं। देखिए इसको हम लोग कहते हैं ध्वनि या वर्ण। तो ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे।
अब देखिए हिंदी की उपभाषाएं व बोलियां, देखिए यहाँ पर इनको याद करने की मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा किस तरीके से आपको ये याद करनी है, क्योंकि बहुत सारी हैं ये, इनको याद करना मुश्किल होता है। देखिए ये है हमारी उपभाषाएं आ जाएंगी यहाँ पर, यहाँ पर हमारी बोलियाँ आ जाएंगी और यहाँ पर जो उनके मुख्य क्षेत्र हैं उनकी हम लोग बात करेंगे। मुख्य क्षेत्र हालांकि बहुत कम पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा जो यहाँ पूछा जाता है ये वाला जो आपका ये वाला हिस्सा है, यहाँ से दोस्तों सर्वाधिक प्रश्न बनते हैं। हर परीक्षा में यहाँ से एक ना एक प्रश्न पूछा जाता है। अगर आपने इस चीज़ को पढ़ लिया ना, ये सब चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, इस चीज़ को अगर आपने पढ़ लिया तो ये समझ लीजिए यहाँ से आपका एक प्रश्न पक्का है, और आपने अगर अच्छे से पढ़ रखा है तो समझ लीजिए आपको एक नंबर मिल ही जाना है। चलिए सबसे पहले हम लोग राजस्थानी भाषा की बात कर लेते हैं। देखिए राजस्थानी जो उपभाषा है इसकी जो बोलियाँ हैं, राजस्थानी उपभाषा है उसकी जो बोलियाँ हैं कौन कौन सी हैं, मेवाती, मालवी, जयपुरी, मारवाड़ी। अब देखिए यहाँ से दोस्तों प्रश्न कैसे बनता है। राज, जो राजस्थानी उपभाषा है उसके उत्तर में कौन सी बोली बोली जाती है, देखिए मेवाती, या फिर ऐसा आएगा जो मेवाती है वो राजस्थान के किस हिस्से में बोली जाती है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तरी राजस्थान में। जो जयपुरी है, अब देखिए यहाँ पर, यहाँ से भी दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि जो ढूढ़ानी है वो किस भाषा का नाम है या ढूढ़ानी कहाँ बोली जाती है, तो जयपुर में याद रखेंगे। ढूढ़ानी है वो जयपुरी भाषा का दूसरा नाम है, जयपुरी या ढूढ़ानी एक ही नाम है, ये आपको याद रखना है। अब क्वेश्चन बनेगा जयपुरी या ढूढ़ानी कहाँ बोली जाती है राजस्थान में, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, पूर्वी राजस्थान में। मारवाड़ी कहाँ बोली जाती है, पश्चिमी राजस्थान में। मालवी कहाँ बोली जाती है, दक्षिणी राजस्थान में। देखिए इसको आप लोग इस तरीके से याद करेंगे, पहले ये बना लेंगे इस तरीके से। मान लिया लेते हैं कि मेवाती एक लड़की का नाम है और मालवी भी एक लड़की का नाम है। इसको याद करने का तरीका देखिए, मेवाती एक लड़की का नाम है, मालवी एक लड़की का नाम है। मेवाती रहती है ऊपर और मालवी रहती है नीचे। मेवाती रहती है ऊपर, ये मेवाती की जो इसको ऐसे आप लोग कनेक्ट करिए, मेवाती में जो यहाँ पर मात्रा जा रही है ऊपर को जा रही है, मालवी में कोई मात्रा नहीं है, तो मेवाती कहाँ रहती है, ऊपर। ऐसे ही दोस्तों इनको याद किया जाता है, जो ऐसी कंफ्यूज वाली चीज़ें होती है। मेवाती देखिए यहाँ पर से देखिए, मेवाती की यानी ऊपर की मात्रा है, यानी कि मेवाती ऊपर रहती है, यानी कि उत्तर में रहती है, और मालवी कहाँ रहती है, नीचे रहती है। तो ये आपको दो याद हो गए, बस ये तो आपको याद हो ही जाएंगे, जयपुरी और मारवाड़ी। ये तो अगर आपको ने ये, ये दोनों याद कर लिए, ये दोनों आपको आसानी से याद हो जाएंगे। तो ये होगी हमारी राजस्थानी उपभाषा की बोलियाँ। अब देखिए इसका जो मुख्य क्षेत्र रहेगा कहाँ रहेगा, राजस्थान में। उसके बाद देखिए पश्चिमी हिंदी आती है। इस पश्चिमी जो हिंदी है, उपभाषा है, इसकी बोलियाँ कौन कौन सी हैं, देखिए कौरवी या खड़ी बोली, बांगरू या हरियाणवी, ब्रजभाषा, बुंदेली और कन्नौजी, तो ये हैं। अब देखिए यहाँ पर से दोस्तों प्रश्न कैसे कैसे बनते हैं। कौरवी या खड़ी बोली, जैसे कौरवी है उसी का नाम खड़ी बोली है, और जो बांगरू या हरियाणवी, ये दोस्तों बहुत बनता है प्रश्न, जो बांगरू है वो कहाँ की है, तो हरियाणवी है ये। बांगरू का ही दूसरा नाम हरियाणवी है या हरियाणवी का ही दूसरा नाम बांगरू है, ये आपको याद रखना है। कौरवी का ही दूसरा नाम खड़ी बोली है या खड़ी बोली का ही दूसरा नाम कौरवी है, ये आपको याद रखना है।
आपके सामने ऑप्शन में या तो बांगरू होगा या हरियाणवी होगा, या आपसे पूछ लेगा कि बांगरू किस भाषा, क्या किस बोली का नाम है, अन्य नाम है, तो हरियाणवी आपको याद रखना है। जैसे यहाँ पर जयपुरी किस बोली का दूसरा नाम है, ढूढ़ानी का, या ढूढ़ानी किस बोली का दूसरा नाम है, जयपुरी का। इस तरीके से आपको ये याद रखना है। फिर देखिए ब्रज भाषा आती है बुंदेली और कन्नौजी। अब देखिए इनको याद करने की ट्रिक क्या है। देखिए ट्रिक है, ज़्यादा लंबी चौड़ी ट्रिक याद मत रखिए, हल्की सी ट्रिक है, ब्रबूबा कॉक, बस इतना आपको याद रखना है। ब्रबूबा कॉक, ओनली ब्रबूबा कॉक आपको याद रखना है। लंबी चौड़ी ट्रिक मत बनाइए, छोटी ट्रिक बनाइए, ब्रबूबा कॉक। अब देखिए ब्र से क्या हो जाएगा ब्रजभाषा, बू से क्या हो जाएगा बुंदेली, बा से क्या हो जाएगा बांगरू या हरियाणवी, कौ से क्या हो जाएगा कौरवी या खड़ी बोली, और कौ से कौ खाली कौ से क्या हो जाएगा कन्नौजी। छोटी सी ट्रिक आपको याद रखनी है बस, ब्रबूबा कॉक ओनली बस। अब इसका जो मुख्य क्षेत्र कहाँ कहाँ हो जाएगा, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में। तो पश्चिमी हिंदी आपने याद कर ली। उसके बाद देखिए पूर्वी हिंदी। दोस्तों यहाँ से प्रश्न बहुत बनते हैं, इसको आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, बहुत प्रश्न यहाँ से बनते हैं। उसके बाद देखिए पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी में अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी तीन ही आती हैं। अब देखिए यहाँ पर से देखिए ट्रिक इसको याद करने की क्या है, अब छत्तीस, बस इतना याद रखिए, अब छत्तीस पूर्वी हिंदी। देखिए अ से क्या हो जाएगा अवधी, ब से क्या हो जाएगा बघेली, छ से क्या हो जाएगा छत्तीसगढ़ी, बस इतना आपको याद रखना है पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी अब छत्तीस। अब देखिए एक बात और, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश में इसका जो मुख्य क्षेत्र रहेगा, और इसका जो ट्रिक मैंने आपको बता दी अब छत्तीस। अब देखिए बिहारी में हम लोग आ जाते हैं। बिहारी, बिहारी में कौन कौन सी जाएंगी, भोजपुरी, मगही और मैथिली, भी आ जाएंगी बिहारी जो हमारी उपभाषा है उसकी बोलियां। इसकी ट्रिक क्या है, भौम में। देखिए छोटी सी ट्रिक बना रखी है, बहुत छोटी। भौं का मतलब क्या हो जाएगा भोजपुरी, मौ का मतलब क्या हो जाएगा मगही, और मैं का मतलब क्या हो जाएगा मैथिली। और बिहार और उत्तर प्रदेश इनका मुख्य क्षेत्र रहेगा। तो ये दोस्तों ये अगर समझिए आपने ये याद कर लिया ना, ये ट्रिक के माध्यम से आप लोग इसको याद कीजिए, बहुत आपको आसानी होगी याद करने में। अगर आपने ये याद कर लिए तो ये समझिए यहाँ से आपका एक नंबर पक्का है, क्योंकि हर परीक्षा में दोस्तों यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद देखिए हमारी पांचवी आती है पहाड़ी उपभाषा, इसकी दो है कुमाऊनी और गढ़वाली। और देखिए उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश जो है इसका मुख्य क्षेत्र रहेगा, अधिकांश जो इसका क्षेत्र है उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश में बहुत कम है, तो ये आपको याद रखना है। अब देखिए जो हमने बोलियां पढ़ ली, उन बोलियों का थोड़ा सा हम लोग संक्षिप्त परिचय ले लेते हैं, थोड़ी सी उनके बारे में जानकारी ले लेते हैं, जो जो आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं मात्र उतना ही हम लोग पढ़ेंगे। देखिए प्रमुख बोलियों का संक्षिप्त परिचय, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कौरवी या खड़ी बोली के बारे में। देखिए जो कौर जो खड़ी बोली है, अभी तो इसको वर्तमान में खड़ी बोली कहते हैं, लेकिन जो इसका मूल नाम है वो क्या है, कौरवी है। अगर आपसे प्रश्न पूछ लेना कि खड़ी बोली का मूल नाम क्या है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, कौरवी। अब देखो कौरवी जो नाम दिया वो राहुल सांकृत्यायन ने दिया था। ये क्वेश्चन भी दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है कि कौरवी नाम किसने दिया था, तो राहुल सांकृत्यायन ने। और दोस्तों इसका खड़ी बोली नाम कब पड़ा था, 1801 में। साहित्यिक भाषा बनने के बाद खड़ी बोली इसका नाम पड़ा था। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है।
तो देखिए यहाँ से बहुत प्रश्न बन गए हैं। मूल नाम खड़ी बोली का क्या होगा? कौरवी। और कौरवी नाम किसने दिया? राहुल सांकृत्यायन ने। और खड़ी बोली नाम पर 1801 में साहित्यिक भाषा बनने के बाद। अन्य नाम भी हैं, देखिए जो कौरवी या खड़ी बोली है इसके अन्य नाम भी हैं क्या क्या? वर्नाक्यूलर, सरहिंदी, बोलचाल की हिंदुस्तानी, खरी बोली, हिंदुई, देहलवी, दक्षिणी हिंदी। तो ये सब इसके अन्य नाम हैं। अन्य नाम भी दोस्तों कभी-कभी पूछ ले जाते हैं, हालांकि बहुत कम पूछे गए हैं, लेकिन जैसे दक्षिणी हिंदी है पूछ लिया कि किसकी, किसका अन्य नाम है, कौरवी या खड़ी बोली का, ऐसे आप लोग इसको याद रखेंगे। केंद्र मेरठ, दिल्ली के आसपास का क्षेत्र इसका केंद्र रहेगा। अब देखिए कहाँ की खड़ी बोली, एक प्रश्न महत्वपूर्ण है, कहाँ की खड़ी बोली आदर्श और मानक मानी जाती है? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मेरठ की। जो मेरठ की खड़ी बोली है वो आदर्श और मानक मानी जाती है। खड़ी बोली का तात्पर्य क्या है? कभी-कभी दोस्तों ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में बन जाते हैं कि खड़ी बोली का तात्पर्य क्या है बताओ। तो खड़ी बोली का तात्पर्य क्या है? स्टैंडर्ड भाषा। खड़ी बोली को देसी हिंदुस्तानी कहा। खड़ी बोली को देसी हिंदुस्तानी किसने कहा? यहाँ पर कॉमा लगा लेंगे। खड़ी बोली को देसी हिंदुस्तानी किसने कहा? तो ये किसने कहा? ये कहा ग्रियर्सन ने। आज की हिंदी मूलतः कौरवी पर ही आधारित है। दूसरे शब्दों में हिंदी भाषा का मूलाधार कौरवी या खड़ी बोली है। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन कभी कभी बन जाता है कि हिंदी भाषा का मूलाधार क्या है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? कौरवी या खड़ी बोली। या आपसे ऐसे प्रश्न बोल पूछ लेगा एग्जाम में कि आज की जो हिंदी है वो मूलतः किस बोली पर आधारित है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? कौरवी या खड़ी बोली। और खड़ी बोली के जो प्रथम कवि हुए कौन हुए? अमीर खुसरो। और जो खड़ी बोली का जो प्रथम महाकाव्य है, देखिए मैं काव्य की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं महाकाव्य की बात कर रहा हूँ। तो खड़ी बोली का जो प्रथम महाकाव्य है वो कौन सा है? प्रिय प्रवास। और इसके रचयिता कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय, जिनका उपनाम है हरि औध। कभी कभी दोस्तों उपनाम आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद रखेंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय, इनका जो उपनाम है वो क्या है? हरि औध। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। खड़ी बोली के कुछ प्रश्न यहाँ पर और हैं। खड़ी बोली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? तो देखिए लल्लू लाल एवं सदल मिश्र। ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, खड़ी बोली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता। अब देखिए आपके सिलेबस में अगर हिंदी की जो उपभाषाएं हैं, बोलियां दे रखी हैं, तो यहाँ से दोस्तों प्रश्न बनना लाजमी है, तो बन सकता है, बिल्कुल इनको याद रखना है आपको। फिर देखिए खड़ी बोली में अधिकांशतः आकारांत शब्दों का प्रयोग मिलता है, अतः खड़ी बोली आकारांत प्रधान है। ऐसे दोस्तों, ऐसे प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं कि खड़ी बोली में किन शब्दों की प्रधानता है या फिर किन शब्दों का अधिकांश प्रयोग मिलता है, तो आकारांत याद रखेंगे। फिर देखिए गिलक्राइस्ट खड़ी बोली को टकसाली बोली भी कहते हैं। टकसाली बोली किसे कहते हैं? अगर आपके एग्जाम में आ गया कि टकसाली बोली किसे कहते हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? खड़ी बोली को। अगला आता है देखिए हरियाणवी भाषा। देखिए हरियाणवी भाषा जैसे कि मैंने आपको बताया इसका दूसरा नाम क्या है? बांगरू। अब देखिए आपसे अगर देखिए वर्तमान में क्या है, एग्जाम में थोड़ा डीपली पूछा जा रहा है, हरियाणवी भाषा को बांगरू भाषा किसने कहा? मैंने भी आपको बताया ना हरियाणी भाषा का दूसरा नाम क्या है? बांगरू। तो इसको बांगरू किसने कहा? ग्रियर्सन ने कहा। इसे जाटू भाषा भी बोला जाता है, क्योंकि जो हरियाणा में जो अधिकांश लोग रहते हैं जाट लोग रहते हैं, तो इसे जाटू भाषा भी कहा जाता है।
और दोस्तों मैंने आपसे पहले ही कहा था कि हम लोग जो भी पढ़ेंगे डीपली पढ़ेंगे, तो आपको ये सब याद रखना, यानी कि मैंने पढ़ा दिया प्रॉपर तरीके से आप लोग इसके नोट्स बनाएंगे, जहाँ तक मुझे उम्मीद है आप लोग बनाएंगे। अब देखिए यह दिल्ली, करनाल, रोहतक, हिसार, पटियाला आदि क्षेत्रों में बोली जाती है। अगली आती देखिए ब्रजभाषा। ब्रजभाषा देखिए, ब्रजभाषा का विकास किससे हुआ है? शौरसैनी से। ये क्वेश्चन दोस्तों बनते हैं कि ब्रजभाषा का विकास किससे हुआ है, तो शौरसैनी से हुआ है। अब देखिए इसका जो केंद्र है, तो इसका केंद्र कहाँ हो जाएगा? मथुरा में। और देखिए दोस्तों केंद्र तो मथुरा में, यही क्वेश्चन दोस्तों बना हुआ है, आप सभी लोग जानते हैं जो ब्रजभाषा का विकास है, या ब्रजभाषा सर्वाधिक जब बोली जाती है तो मथुरा में ही ये बोली जाती है। और देखिए ब्रजभाषा का विकास शौरसैनी से हुआ है। अब देखिए यहाँ से जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं क्या क्या बनते हैं। देश के बाहर ताजुबेकिस्तान में ब्रजभाषा बोली जाती है। अगर आपके सामने क्वेश्चन बनता है कि भारत के बाहर अन्य किस देश में ब्रजभाषा बोली जाती है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? ताजुबेकिस्तान में। अब देखिए जिसे ताजुबे की ब्रजभाषा कहा जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। फिर देखिए बंगाल में ब्रजभाषा से बनी भाषा का नाम क्या पड़ा? ब्रजबुली। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि ब्रजबुली जो भाषा है वो कहाँ कहाँ की है, ऐसा प्रश्न बन जाता है बंगाल में। देखिए क्यों? क्योंकि ब्रज भाषा से बनी भाषा का नाम पड़ गया ब्रजबुली, कहाँ पर? बंगाल में। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है, इसको आपको याद रखना है। फिर देखिए असम में ब्रज भाषा से बनी भाषा का नाम क्या पड़ा? तो यहाँ पड़ गया ब्रजावली। अन्य नाम क्या क्या हैं इसके? मध्यदेशीय, अंतर्वेदीय, पिंगल और ग्वालियरी इसके इसके अन्य नाम हैं। चलिए ठीक है, देख लेते हैं हम लोग आगे। आगे देखिए जो ब्रजभाषा है, ब्रजभाषा कृष्ण काव्य की सर्वप्रमुख भाषा है। जैसे कि जो भगवान कृष्ण हैं उनके उनके में उनके लिए जो भी रचनाएं की गई हैं, जो भी काव्य लिखे गए हैं, उनमें जो भाषा सर्वप्रमुख हमको मिलती है वो कौन सी मिलती है? ब्रजभाषा। रीति काल में इसी भाषा की प्रधानता थी। ब्रजवली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? तो ये देखिए ईश्वर चंद्र गुप्त ब्रजवली शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग करता है। ब्रज का पुराना नाम क्या है? तो देखिए गौशाला, चारागाह, पशुओं का समूह। मैंने आपसे कहा ना यूके ट्रिपल एस सी आपसे कुछ भी पूछ सकता है। तो ब्रज का पुराना नाम क्या है? गौशाला, या ब्रज का अर्थ क्या है पुराना? गौशाला, चारागाह या फिर पशुओं का समूह। फिर देखिए ब्रज भाषा की मुख्य उपबोलियां पांच हैं। कौन कौन सी हैं? भुक्सा, अंतर्वेदीय, भरतपुरी, डांगी और माथुरी। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये यहाँ पर से आपके सामने एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो ये आपको याद रखना है। अगली आती है कन्नौजी। देखिए कन्नौजी शौरसैनी अपभ्रंश से विकसित है ये। इसका केंद्र कहाँ है? कान्यकुब्ज या कन्नौज में इसका केंद्र है। उच्चारण में कन्नौजी ब्रज भाषा के अधिक निकट है। कन्नौजी के बारे में कुछ ऐसी खास जानकारी हमको, मतलब खास जानकारी क्या है, मतलब क्षेत्र इसका कम है, कम क्षेत्र में बोली जाती है, तो यहाँ पर से प्रश्न भी एग्जाम में कम बनते हैं।
बुंदेली भाषा शौरसैनी अपभ्रंश से विकसित है ये। बनाफरी उपबोली, जो बनाफरी उपबोली है वो किसकी है? ये है बुंदेली की। बुंदेली में मूलतः लोक साहित्य अधिक प्रचलित है। तो ये भी दोस्तों आपको याद रखना है, जो बुंदेली जो भाषा है उसमें लोक साहित्य अधिक प्रचलित है। और ये बनाफरी, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहेगा, जो बनाफरी वाला है ये आपको याद रखना है। ये बनाफरी उपबोली किसकी है? बुंदेली की है। अगला आता है अवधी भाषा, जो कि महत्वपूर्ण है। देखिए अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित है। इसका जो केंद्र है कहाँ पर है? अवध या अयोध्या, एक ही एक ही नाम है। अवध को पूर्वी अथवा कौशली भी कहते हैं। अवधी जो भाषा है उसको पूर्वी या कौशली भी कहते हैं। ये दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, किस को कौशली भी कहा जाता है या कि, किस बोली को कौशली भी कहा जाता है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अवधी को। तो ये आपको याद रखना है, अवधी को पूर्वी अथवा कौशली भी कहा जाता है। अवधी के बारे में हम लोग कुछ बातें देखते हैं, कुछ महत्वपूर्ण जो यहाँ से प्रश्न बनते हैं एग्जाम में, जैसे कि विदेश में फिजी देश में अवधी भाषा बोली जाती है। अगर हम लोग बात करते हैं कि भारत के बाहर किस अन्य देश में अवधी भाषा बोली जाती है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अवधी फिजी देश में बोली जाती है। और देखिए अवधी राम काव्य की सर्वप्रमुख भाषा है, जैसे कि कृष्ण काव्य की प्रमुख भाषा क्या थी? ब्रज। यहाँ से दोस्तों प्रश्न बनते हैं, आपको घुमाया जाएगा। जैसे कि जो राम काव्य है उसमें जो सर्वप्रमुख भाषा है या सर्वप्रथम भाषा है वो कौन सी है? अवधी। और जो कृष्ण काव्य हैं उनमें जो सर्वप्रमुख है, सर्वप्रथम भाषा है वो कौन सी है? ब्रज। तो ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखिए तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना बैसवाड़ी अवधी में की। देखिए पहले के जो एग्जाम थे ना वहाँ पर इतना डीप नहीं पूछा जाता था। ऐसे एग्जाम में प्रश्न आएगा कि तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस भाषा में की, सिंपल सा आंसर होता था अवधी। अब के एग्जाम में ये बैसवाड़ी वहाँ से पूरा डीप थोड़ा बना दिया है, बैसवाड़ी भी जोड़ दिया गया है। तो तुलसीदास ने जो रामचरितमानस की जो रचना की थी वो बैसवाड़ी अवधी में की थी। अवधी के भी अन्य रूप होंगे ना, तो वो बैसवाड़ी अवधि में उन्होंने रामचरितमानस की रचना की थी। ये क्वेश्चन दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है और आगे भी पूछा जाएगा, याद रखेंगे। अवधी को साहित्यिक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने का श्रेय सूफी प्रेम मार्गी कवियों को है। ये क्वेश्चन कभी-कभी बन जाते हैं कि जो अवधी है उसको साहित्यिक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसे है? सूफी या प्रेम मार्गी कवियों को। जैसे कि पद्मावत है, ये भी पद्मावत जो है वो ठेठ अवधी में लिखी गई है, इसको भी आपको याद रखना है। फिर देखिए बंगाल में सूफियों द्वारा प्रचारित अवधी भाषा का क्या नाम है? तो गोयारी। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों प्रश्न है, बंगाल में सूफियों द्वारा प्रचारित अवधी भाषा का क्या नाम है? गोयारी। फिर देखिए हिंदी के आधुनिक कवियों में अवधी में कविता लिखी त्रिलोचन शास्त्री ने। मैं हिंदी के आधुनिक कवियों की बात कर रहा हूँ, तो हिंदी के आधुनिक कवियों में अवधी में कविता किसने लिखी? त्रिलोचन शास्त्री ने। सूफी कवियों द्वारा अवधी भाषा में रचित प्रथम ग्रंथ कौन सा है? तो चंदायन या लोर, लोर कहा, जिसके रचयिता कौन है? मुल्ला दाऊद। ये दोस्तों ये, ये जो रचना है और इसके रचनाकार एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं कि जो चंदायन या लोर कहा है वो किसकी रचना है, तो ये मुल्ला दाऊद की है। फिर देखिए ठेठ अवधी में रचित सूफी कवियों की रचनाएं मनसवी शैली में मिलती हैं। जो ठेठ अवधि है उसमें जो सूफी कवियों ने जो रचनाएं की हैं उसकी शैली क्या है? तो देखिए वो मनसवी शैली है। फिर देखिए भक्ति काल के महान कवियों में रहीम को बरवे नायिका भेद अवधी भाषा में लिखी गई है। रहीम की जो बरवे नायिका भेद है वो अवधी भाषा में लिखी गई है। भक्ति काल के महान कवि हुए हैं रहीम, इन्होंने एक रचना लिखी है, वो रचना है उनकी बरवे नायिका भेद, वो किस भाषा में है? अवधी भाषा में। फिर देखिए ब्रज भाषा साहित्य का प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ कौन सा है? तो देखिए मैं बात कर रहा हूँ प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ की जो कि उपलब्ध है वर्तमान में भी। तो ब्रज भाषा साहित्य का प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ कौन सा है? सुधीर अग्रवाल का प्रद्युम्न चरित्र। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है दोस्तों। ब्रज भाषा साहित्य का सबसे प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, फिर एक बार फिर से गौर करेंगे, मैं बात कर रहा हूँ ब्रज भाषा साहित्य का प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ, तो सुधीर अग्रवाल का प्रद्युम्न चरित्र, ये आपको याद रखना है। फिर देख लेते हैं भोजपुरी भाषा। देखिए भोजपुरी मागधी अपभ्रंश से विकसित है और इसका केंद्र कहाँ पर है? भोजपुर में। हिंदी प्रदेश में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या भोजपुरी बोली की है। देखिए जो हिंदी प्रदेश है, अगर ये क्वेश्चन बनता है, हिंदी आपके सामने चार बोलियां होंगी तो आपसे पूछा जाएगा हिंदी प्रदेश में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या किस बोली की है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? भोजपुरी की। फिर देखिए विदेशों में भी कई जगह बोली जाती है भोजपुरी भाषा, जैसे कि विदेशों में Suriname, Fiji, Mauritius, Guyana, Trinidad में भी भोजपुरी बोली जाती है। इस दृष्टि से भोजपुरी अंतर्राष्ट्रीय महत्व की बोली है। तो ये दोस्त जितने भी देशों के यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं आपको याद करने हैं, यहाँ सब जगह भोजपुरी भाषा बोली जाती है। भोजपुरी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? तो देखिए जो भोजपुरी शब्द की बात कर रहा हूँ मैं, जो भोजपुरी शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? अंग्रेज विद्वान रेमंड। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में इन्होंने इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। अन्य नाम क्या है भोजपुरी का? पूर्वी अंध इसका नाम है। अब देखिए यहाँ से एक प्रश्न बहुत बार जो एग्जाम में पूछा गया है, भोजपुरी का शेक्सपियर एवं भोजपुरी का भारतेंदु किसे कहा जाता है? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? भिखारी ठाकुर। भोजपुरी के लिए पहले कैथी लिपि का प्रयोग भी होता था, वर्तमान में देवनागरी का हो रहा है। तो ये दोस्तों महत्वपूर्ण है, कैथी लिपि का प्रयोग पहले किस बोली के लिए होता था? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? भोजपुरी के लिए होता था। वर्तमान में इसको देवनागरी, वर्तमान में भोजपुरी के लिए देवनागरी लिपि का प्रयोग हो रहा है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न रहेगा, कैथी लिपि याद रखेंगे। अगले ही आती है हमारी मैथिली। मैथिली की जो लिपि है वो कौन सी है? तिरहुता या देवनागरी इसकी लिपि है। केंद्र क्या हो जाएगा इसका? मिथिला या विदेह। मैथिली हिंदी क्षेत्र की बोलियों में से संविधान की आठवीं अनुसूची में स्थान पाने वाली एकमात्र बोली है। आठवीं अनुसूची भी हम लोग आगे पढ़ेंगे अगली वाली वीडियो में, इस वाली में हम लोग नहीं पढ़ेंगे। ये दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है मैथिली भाषा को लेकर, और देखिए आने वाली परीक्षाओं में ऐसे ही प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। हिंदी क्षेत्र की बोलियों में संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? बाईस भाषाएं। तो संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं, तो उन बाईस भाषाओं में से हिंदी क्षेत्र की बोलियों में संविधान की आठवीं अनुसूची में स्थान पाने वाली एकमात्र बोली कौन सी है? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मैथिली। इसको याद रखेंगे। हिंदी क्षेत्र की बोलियों की बात कर रहा हूँ मैं, तो मैथिली हिंदी क्षेत्र की बोलियों में संविधान की आठवीं अनुसूची में स्थान पाने वाली एकमात्र बोली है, ये आपको दोस्तों याद रखना है। फिर देखिए डिंगल नाम है, ये हाल ही की परीक्षा में दोस्तों ये प्रश्न पूछा भी गया है कि डिंगल नाम है किसका है, राजस्थानी हिंदी का नाम है डिंगल, या डिंगल जो भाषा है वो कहाँ बोली जाती है, ऐसे प्रश्न बना था तो राजस्थान में। ये हाल ही की परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा गया है डिंगल, आपको याद रखना है। फिर देखिए पश्चिमी जो हिंदी है उसकी उत्पत्ति किससे होती है? शौरसेनी अपभ्रंश से। बिहारी हिंदी है इसकी उत्पत्ति किससे होती है? मागधी प्राकृत से। और जो पहाड़ी हिंदी है देखिए उसकी पहाड़ी हिंदी की भी हम लोग बात कर लेते हैं। पहाड़ी हिंदी का विकास खस प्राकृत से हुआ है, ये महत्वपूर्ण है पहाड़ी हिंदी का विकास। जॉर्ज ग्रियर्सन ने इसे मध्य पहाड़ी नाम से संबोधित किया है। ये दोस्तों क्वेश्चन पूछा भी गया है कि जो पहाड़ी हिंदी है उसको मध्य पहाड़ी नाम से किसने संबोधित किया है, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? जॉर्ज ग्रियर्सन। देखिए पहाड़ी हिंदी में दो आती हैं, कुमाऊनी बोली और गढ़वाली बोली। भाषा वैज्ञानिक डॉक्टर त्रिलोचन पांडे ने उच्चारण, ध्वनि तत्व और रूप रचना के आधार पर कुमाऊनी को चार वर्गों में बांटकर उसकी बारह प्रमुख बोलियां निर्धारित की हैं। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बनते हैं, चार वर्ग और बारह प्रमुख बोलियां, ये प्रश्न बनते हैं। उत्तराखंड वाले चैप्टर में हम इसको कवर करेंगे, जो उत्तराखंड की जो बोलियां हैं उसमें हम लोग इसको कवर करेंगे। गढ़वाली बोली देखिए डॉक्टर ग्रियर्सन ने बोली की दृष्टि से गढ़वाली को आठ भागों में विभक्त किया है। देखिए यहाँ पर से ये क्वेश्चन बना भी था कि जो कुमाऊनी बोली है उसको बारह प्रमुख बोलियों में किसने उसको बांटा, डॉक्टर त्रिलोचन पांडे ने। उसी प्रकार से गढ़वाली की जो बोली है उसको आठ भागों में किसने विभक्त किया, तो ये किसने किया था, डॉक्टर ग्रियर्सन ने। तो ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में बने हुए हैं, इसलिए आपको याद रखने हैं। उसके बाद देखिए पूर्वी हिंदी की उत्पत्ति कैसे होती है, अर्धमागधी प्राकृत से। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बनते हैं कि पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी, इनकी उत्पत्ति कैसे होती है, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसकी उत्पत्ति होती है अर्धमागधी प्राकृत से। तो दोस्तों ये आज की हमारी जो हिंदी का जो पहला चैप्टर था आज का समाप्त हुआ। हम लोग डीपली इन चीज़ों को पढ़ेंगे, मैंने पहले भी आपसे कहा था। देखिए चैनल को लाइक जरूर, वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, तभी मुझे पता लगता है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस किया कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, और शेयर जरूर किया कीजिए। और मेरे रिक्वेस्ट आपसे ये भी है, उन लोगों को शेयर ये वीडियो जरूर करना जो लोग कोचिंग नहीं जा पाते हैं, जिनके पास उतना पैसा नहीं है कि कोचिंग जा सके, जो पर्वतीय क्षेत्रों में रहते हैं। तो दोस्तों ऐसे लोगों को आप लोग वीडियो जरूर शेयर कर दिया कीजिए, जहाँ तक है उनको बहुत हेल्प इस वीडियो से मिल जाएगी। तो दोस्तों ये छोटे-छोटे जो बेसिक सी चीज़ें हैं जिनको आप लोग नहीं पढ़ते हैं लेकिन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, इनको हमको पहले कवर करना है, उसके बाद हम लोग ग्रामर में आएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में कुछ हम लोग नई चीज़ें पढ़ेंगे, देखते हैं अगली वीडियो आपकी क्या ही आती है और उसमें भी हम लोग बेसिक चीज़ें ही पढ़ेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और Facebook page में दोस्तों आप लोग हमारे जुड़ जाइए। Facebook page हमारा बना हुआ है, लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग Facebook page से जुड़ जाइए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।